नमस्कार दोस्तों, अमेरिकी नेवी के पास ऐसा कौन सा जादुई हथियार है जिसकी वजह से उनके F A eighteen super hornets को दूसरे देश के एयर डिफेंस सिस्टम निशाना नहीं बना पाते हैं? भारत के पास जो अब Meteor मिसाइल है, क्या वो Pakistan के पास मौजूद एम वन ट्वेंटी मिसाइल से बेहतर है? भारत हेलीकॉप्टर कैरियर्स को बना रहा है या नहीं? क्या भारतीय जेट ट्रेनर्स में भी मिसाइल्स लगा सकते हैं? इसी तरह के आपके कुछ सवालों के सटीक फैक्ट बेस्ड जवाब मैं लाया हूं आपके लिए इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है amit और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला सवाल विक्रम नायक जी का है जो EA-18 Growler की डिटेल्स पूछ रहे हैं। अक्सर ये सवाल उठता है कि अमेरिकी नेवी जो ज्यादातर F A eighteen super hornet को इस्तेमाल करती है, यह एफ ए एटीन ना तो एफ ट्वेंटी टू की तरह से स्टेल्थी है और ना ही एफ फिफ्टीन की तरह तेज स्पीड वाला है, फिर भी ये कैसे दुनिया भर में अपना दबदबा बनाए हुए है। कुछ समय पहले America ने southchinasea में अपने दो एयरक्राफ्ट कैरियर्स को लगा दिया था। चाइना ने खूब शोर मचाया कि हमारे पास ये एयर डिफेंस सिस्टम है, ये मिसाइल है, हम एफ ए एटीन को मिसाइल से गिरा देंगे वगैरह वगैरह। लेकिन America के carrier based F A eighteen super hornet आसानी से बिना रोक टोक के वहां पर उड़ान भरते रहे। चाइना उनका कुछ नहीं कर पाया। ऐसा कैसे संभव है? तो जवाब है EA-18 Growler। ये एफ ए एटीन के एयरफ्रेम को ही इस्तेमाल करके बनाया गया फाइटर जेट है जो दुश्मन के ट्रैकिंग रडार्स को जैम कर देता है। यह डिसेप्शन ट्रिक के तहत दुश्मन के ट्रैकिंग रडार के मॉनिटर में जहां वास्तव में एक या दो ही फाइटर जेट्स दिखाने चाहिए, उनकी जगह पर काफी सारी दूसरी ऑब्जेक्ट्स की मौजूदगी दिखाने लग जाता है। इसमें लगा A L Q ninety nine high and low band jamming pod दुश्मन की रडार वेव्स को जैम करके साथ उड़ रहे दूसरे F A eighteen super hornets को निशाना नहीं बनाने देता है, जिससे ये फाइटर जेट्स आसानी से अपने टारगेट्स को अपने मिसाइल से डिस्ट्रॉय करके वापस आ जाते हैं। EA-18 Growler में next generation A S A radar technology वाले जैमर्स भी लगे हैं जो जैमिंग पावर को एक खास जगह पर फोकस कर सकते हैं। इससे दुश्मन के रडार व इलेक्ट्रॉनिक्स एक तरह से ब्लाइंड हो जाते हैं, यानी कि अंधे हो जाते हैं और अपने टारगेट पर फोकस नहीं कर पाते हैं। EA-18 Growler तो दुश्मन के इलाके में ऑपरेट होने वाले मोबाइल फोन्स तक के सिग्नल्स को रोककर दुश्मन के हर तरह के कम्युनिकेशन को एकदम से रोक देता है।
A L Q two one eight व A L Q ninety nine jamming pods मिलकर हर तरह के सरफेस टू एयर खतरे यानी कि एयर डिफेंस सिस्टम को बेकार बना देते हैं और अपने नाइन हार्ड पॉइंट्स पर EA-18 Growler कई सारे इसी तरह के जैमिंग पोर्ट्स को ले जा सकता है। सामने की तरफ से भी दुश्मन के फाइटर जेट के इंजन की गर्मी को ट्रैक करने वाले फॉरवर्ड लुकिंग इंफ्रारेड पोर्ट्स को भी इसमें लगाया जा चुका है। अब तो EA-18 Growler में सबसे लेटेस्ट व बेहद powerful A L Q two forty nine jamming pods भी लगाए जा रहे हैं। लगभग 150 EA-18 Growler अमेरिकी नेवी में अपनी सर्विसेज दे रहे हैं। यह दो सीटर फाइटर जेट है जिसमें पीछे वाला पायलट electronic warfare systems को ऑपरेट करता है। यह एक साधारण fa 18 super hornet की तरह ही उड़ सकता है। उसी की तरह A N oblique A P G seventy nine A S A radar से लैस है और साथ में मिसाइल्स भी कैरी कर सकता है ताकि अकेला ही दुश्मन के ग्राउंड रडार्स को डिसेबल करके उन्हें डिस्ट्रॉय भी करके वापस एयरक्राफ्ट कैरियर पर आ सके। जब तक EA-18 Growler अमेरिकी नेवी के पास मौजूद है, चाइना सिर्फ धमकी देने के अलावा ज्यादा कुछ नहीं कर सकता है। दोस्तों, अगला सवाल उत्सव बरल जी का है, जो पूछते हैं कि Pakistan के पास जो एमरैम बीवीआर मिसाइल्स हैं और जो भारत ने राफेल के साथ Meteor मिसाइल्स ली हैं, उनमें से कौन सी बीवीआर मिसाइल बेस्ट है। उत्सव जी, Pakistan के पास जो f16 के पुराने वेरिएंट्स मौजूद हैं उनमें M one twenty C five BVR missiles लगी हैं जिनकी मैक्सिमम रेंज 100 किलोमीटर तक है। ये उन Russian R seventy seven BVR missile से ज्यादा है जो सुखोई थर्टी एम के आई में लगी हैं और जिनकी रेंज 80 किलोमीटर तक है। राफेल के साथ जो Meteor मिसाइल्स आई हैं उनकी रेंज 160 किलोमीटर तक है। हालांकि कुछ प्लेटफॉर्म्स पर यह 200 किलोमीटर तक भी बताई जा रही है। लेकिन बात सिर्फ रेंज की ही नहीं, नो एस्केप जोन की भी है। यह वह रेंज होती है जिसमें फाइटर जेट के लिए बच निकलना लगभग इम्पॉसिबल हो जाता है। जहां एम वन ट्वेंटी की नो एस्केप रेंज 25 से 30 किलोमीटर है, तो वहीं Meteor की नो एस्केप रेंज 70 किलोमीटर तक है। इसके दो कारण है। पहला तो ये कि एम वन ट्वेंटी अब काफी पुरानी टेक्नोलॉजी की हो चुकी है, जबकि Meteor लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के हिसाब से डिजाइन हुई है, जिससे इसे जैम कर पाना बेहद ही मुश्किल है। आपको याद ही होगा कि पिछले वर्ष 27 फरवरी को जब काफी सारे पाकिस्तानी एफ सिक्सटीन्स ने 4 से 5 एम वन ट्वेंटी मिसाइल्स एक अकेले भारतीय सुखोई थर्टी एम के आई पर लॉन्च कर दी थी, तब भी इस भारतीय सुखोई थर्टी एम के आई को नहीं गिराया जा सका क्योंकि इसमें बेहतरीन इजरायली जैमर्स लगे थे।
जिन्होंने इन सभी एम वन ट्वेंटी मिसाइल्स को कंफ्यूज करके टारगेट तक नहीं पहुंचने दिया। दूसरा कारण है प्रोपल्शन सिस्टम यानी कि इंजन, जहां एम वन ट्वेंटी में सॉलिड फ्यूल रॉकेट मोटर का इस्तेमाल होता है जो इसे एक बार में ही मैक 4 की स्पीड तक पहुंचा देती है। लेकिन जब ये एम वन ट्वेंटी मिसाइल थोड़ी ज्यादा दूरी पर मौजूद फाइटर जेट के नजदीक पहुंचती है तो इसका फ्यूल समाप्त हो जाता है और यह सिर्फ अपने मोमेंटम की वजह से लगातार कम होती हुई स्पीड से आगे बढ़ रही होती है और इसी कारण यह अपनी लास्ट स्टेज में ज्यादा मैन्यूवर्स नहीं कर सकती है। ऐसे में फाइटर जेट तेज मैन्यूवर्स करके अक्सर बच निकलता है। वहीं दूसरी ओर Meteor मिसाइल में लगा थ्रोटल डक्टेड रैमजेट इंजन इसे काफी तेज स्पीड से आगे ले जाता है और फाइटर जेट के नजदीक पहुंचकर इसका थ्रोटल इसे मैक्सिमम स्पीड तक पहुंचा सकता है, जिसके बाद फाइटर जेट कैसे भी मैन्यूवर्स करके इससे नहीं बच पाता है। भारत इन्हीं सब खूबियों के साथ स्वदेशी ramjet engine powered astra mk2 BVR missile भी बना रहा है, जिसकी रेंज व काबिलियत Meteor मिसाइल की तरह ही रहेगी। दोस्तों, अगला सवाल अश्वनी श्रीवास्तवा जी का है, जो पूछ रहे हैं कि क्या इंडिया हेलीकॉप्टर कैरियर्स को बनाने की सोच रहा है। दोस्तों, जिस तरह से हमारा आईएनएस विक्रमादित्य एक एयरक्राफ्ट कैरियर है जिस पर mig29k ऑपरेट करते हैं, उसी तरह से छोटे साइज के हेलीकॉप्टर कैरियर्स पर 10 से 12 हेलीकॉप्टर्स ऑपरेट करते हैं। ये हेलीकॉप्टर्स अटैक करने के रोल के साथ-साथ सबमरीन डिटेक्शन एंड हंटिंग व रेस्क्यू मिशंस को अंजाम देने के हिसाब से तैनात किए जाते हैं। खास तौर पर थोड़े छोटे इलाके जैसे आइलैंड्स की सुरक्षा के लिए इन्हें लगाया जाता है। जापान इसी तरह के कई हेलीकॉप्टर कैरियर्स को ऑपरेट करता है, लेकिन इन पर मौजूद हेलीकॉप्टर्स की स्पीड कम होती है, ये ज्यादा मैन्यूवर्स भी नहीं कर पाते हैं, इसलिए इन्हें उन देशों के खिलाफ इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है जिनके पास अच्छे रडार्स व अच्छे एयर डिफेंस सिस्टम मौजूद हों। यानी हम हेलीकॉप्टर कैरियर्स को Pakistan के बेहद करीब नहीं भेज सकते हैं जहां पहुंचकर ये अटैक हेलीकॉप्टर्स ऑपरेट कर सकें। इसलिए भारत हेलीकॉप्टर कैरियर्स ना लेकर इनकी जगह पर चार एम्फीबियस लैंडिंग प्लेटफॉर्म डॉक जहाजों को लेने की प्रोसेस पर काम कर रहा है। ये लैंडिंग प्लेटफॉर्म डॉक जहाज एक्चुअल हेलीकॉप्टर कैरियर से आधे यानी कि पांच से छह हेलीकॉप्टर्स को ही ऑपरेट कर सकते हैं, लेकिन ये साथ में एक हजार से भी ज्यादा सैनिकों व मिलिट्री के दूसरे साजो सामान को तेजी से दुश्मन के इलाके के नजदीक पहुंचाने की काबिलियत रखते हैं। भारत फिलहाल अमेरिका से 2007 में लिए गए एक लैंडिंग प्लेटफॉर्म डॉक जहाज को ऑपरेट कर रहा है, जिसे आईएनएस जलस्वा का नाम दिया गया था। फिलहाल इसके ऊपर सीकिंग हेलीकॉप्टर्स ऑपरेट करते हैं और जल्दी ही अमेरिका से लिए जा रहे M H sixty R helicopters भी इस पर ऑपरेट करते हुए दिखाई देंगे। अगर भारत आगे चल के अमेरिका से F-35 के बी वेरिएंट को खरीद लेता है जो वर्टिकल टेक ऑफ व लैंडिंग की काबिलियत रखता है, तो भारत इन्हीं हेलीकॉप्टर कैरियर्स को एयरक्राफ्ट कैरियर्स के रूप में भी बदल सकता है, जैसा जापान ने अपने दो हेलीकॉप्टर कैरियर्स के साथ किया है। वैसे Indian Navy के ज्यादातर बड़े जहाज एक या दो हेलीकॉप्टर्स को ऑपरेट करने की कैपेबिलिटीज रखते हैं। दोस्तों, अगला सवाल दीपेंद्र सिंह जी का है, जो सवाल पूछ रहे हैं कि क्या जेट ट्रेनर्स को भी मॉडिफाई किया जा सकता है ताकि वो मिसाइल्स को कैरी कर सकें। दीपेंद्र जी, हमारी air force Pilatus PC seven turbo व AJT Hawk trainer aircraft पर अपने पायलट्स को ट्रेन करती है। मॉडर्न फाइटर जेट्स काफी तेज गति से उड़ते हैं, बहुत मुश्किल मैन्यूवर्स कर सकते हैं, इसलिए इतने महंगे फाइटर जेट पर बिठाने से पहले कम स्पीड वाले ट्रेनर्स पर अच्छा खासा एक्सपीरियंस दिया जाता है। उसके बाद सिमुलेटर्स पर ट्रेनिंग और फाइनली एक्चुअल फाइटर जेट के ट्विन सीट वेरिएंट पर ट्रेनिंग की जाती है। ये जेट ट्रेनर्स बिल्कुल वैसा ही एक्सपीरियंस देने की कोशिश करते हैं जैसा पायलट को बाद में एक्चुअल फाइटर जेट में महसूस होगा। इन ट्रेनर जेट्स में हल्की मिसाइल्स को लगाने का ऑप्शन भी होता है, लेकिन ये इतने पावरफुल, इतने स्पीड वाले नहीं होते हैं कि दुश्मन के फाइटर जेट्स को ही टक्कर देने चले जाएं। इनका रडार काफी कम रेंज वाला होता है, साथ ही इनमें मिसाइल से खुद को बचाने लायक काउंटर मेजर सिस्टम भी नहीं होते हैं, इसलिए ये सिर्फ ट्रेनर होते हैं, इनसे एक्चुअल फाइटर जेट का काम नहीं लिया जा सकता है। दोस्तों, ये थे आपके कुछ सवाल जिनके सटीक फैक्ट बेस्ड जवाब तलाशने के लिए मैंने जितना हो सका उतनी रिसर्च की। उम्मीद करता हूं आपको आपके सवालों के जवाब मिल गए होंगे। अगर आपके मन में भी डिफेंस संबंधी कुछ सवाल हैं तो नीचे दिए कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।